हेलो, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। CAREER ELEVATE के यूट्यूब चैनल पे आप सबका स्वागत है। अच्छा, आज मैं बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर के आया हूँ आपके बीच में, जो कि है, आप देख पा रहे होंगे बोर्ड पे, पशु जनगणना। <clears throat> जैसे H S S C clerk के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया था कि हरियाणा में सबसे ज़्यादा सुअर कहाँ पे पाए जाते हैं, तो वो जो क्वेश्चन था वो इसी पे बेस था, पशु जनगणना से ही था। जो हरियाणा POLICE के अंदर या इन एग्जाम्स के अंदर एक टॉपिक दिया होता है बच्चे, एग्रीकल्चर एंड एनिमल हस्बेंड्री, तो वहीं से ये क्वेश्चन था। तो आज हम उसी टॉपिक को करेंगे ताकि आगे आने वाले एग्ज़ाम, जैसे अब स्टाफ नर्स की भी एग्ज़ाम डेट आ गई है, है ना, लेबोरेटरी अटेंडेंट की भी आ गई है, ठीक है, <clears throat> और सुपरवाइज़र की भी एग्ज़ाम डेट आ गई है। तो हो सकता है उन एग्ज़ाम में भी ऐसा क्वेश्चन पूछ ले कि हरियाणा में सबसे ज़्यादा ऊँट कहाँ पे पाए जाते हैं, हरियाणा में सबसे ज़्यादा खच्चर कहाँ पाए जाते हैं, हाथी कहाँ पाए जाते हैं। <clears throat> Sorry. तो चलिए शुरू करते हैं और इत्मीनान से सुनेंगे, और बहुत आसान टॉपिक है, बड़े मज़े से मैं इसको कराऊंगा, बहुत इंपॉर्टेंट भी है, सवाल आएगा यहाँ से। तो चलिए शुरू करते हैं। <clears throat> तो सबसे पहले पशु जनगणना हुई थी दो हज़ार उन्नीस में, पिछले ही साल हुई। और पशु जनगणना कराता कौन है? तो कराता है भाई केंद्रीय मत्स्य, मत्स्य मतलब मछली, मछली का पर्यायवाची मत्स्य है। पशुपालन एवं डेयरी विभाग कराता है। क्या कराता है? तो पशु जनगणना कराता है, ठीक है। <clears throat> तो ये जनगणना कराएगा कौन सी? पशु जनगणना जो दो हज़ार उन्नीस में हुई, बीसवीं जनगणना हुई थी अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस में, और इससे पिछले वाली जो हुई थी वो दो हज़ार बारह में हुई थी। तो अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस में पशु जनगणना हुई, बट हरियाणा ने उस टाइम पे अपने आंकड़े प्रदर्शित नहीं किए थे। हरियाणा के नए आंकड़े आ चुके हैं, ये बाकायदा मैंने साइट से उठाए हैं बच्चे, छः लाख सत्तावन हज़ार पाँच सौ बत्तीस मेरे आंकड़े नहीं हैं, ये बाकायदा आप भी सर्च कर सकते हो, निकाल सकते हो गूगल पे, ठीक है, कि पशुधन Haryana dot G O V dot in, उसके अंदर दो हज़ार उन्नीस के आंकड़े उन्होंने सार्वजनिक किए हुए हैं, तो वहीं से मैंने उठाए हैं, मेरे खुद के नहीं है, ये मत समझना। तो बीसवीं पशु जनगणना हुई अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस में, पिछले वाली दो हज़ार बारह में हुई थी। और पहली जनगणना, पहली जनगणना, जनगणना वो वाली नहीं, आदमियों हमें और आपको गिनने वाली जनगणना नहीं, पशुओं को गिनने वाली जनगणना हुई थी उन्नीस सौ उन्नीस के अंदर, जो कि डिसाइड किया गया था कि हर पाँच वर्ष बाद होगी, बट किसी कारणवश पिछले वाली जो दो हज़ार बारह में हुई थी, अगली दो हज़ार सत्रह में होनी थी, सेवनटीन में हुई थी, वो नहीं हो पाई और सीधे अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस में हुई। तो ये चीज़ थोड़ा सा ध्यान रख लेना। उन्नीस सौ उन्नीस ही वो साल है जिस साल महात्मा गांधी को सबसे पहले गिरफ्तार किया गया था पलवल रेलवे स्टेशन से। ये मैंने पहले भी आपको बताया हुआ है कि दस अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को महात्मा गांधी जी को गिरफ्तार किया गया था। और उन्नीस सौ उन्नीस ही वो साल है जब रोलेट एक्ट, काला कानून लागू हुआ था, और जिसकी जिसका विरोध प्रदर्शन करने के लिए जलियांवाले बाग में एक शांतिपूर्ण सभा का आयोजन किया गया और जनरल डायर ने उन निहत्थे निर्दोष लोगों पे गोलियां चलाना शुरू कर दिया था। तो याद रखना, पहली भारत में कब हुई? तो उन्नीस सौ उन्नीस में, हर पाँच साल बाद होती है, परंतु किसी कारणवश दो हज़ार बारह से दो हज़ार सत्रह में नहीं हो पाई, दो हज़ार उन्नीस में हुई। और ये कौन से नंबर की थी? तो बीसवें नंबर की थी। मुद्दे पे आते हैं। जैसे आपने H S S C clerk का अगर पेपर दिया तो वहाँ पे एक सवाल आया होता है कि हरियाणा में सुअर कहाँ सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं, तो ये वही हम यहाँ पे कर रहे हैं कि कुत्ते कहाँ हैं, सब मैंने ले लिया वहाँ से कि ऊँट कहाँ है, खच्चर कहाँ है, हाथी कहाँ है, खरगोश कहाँ है। थोड़ी थोड़ी ट्रिक भी है इनको याद करने की, तो वो भी मैं आपको बताऊँगा। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ कि सबसे ज़्यादा पशु है कहाँ हरियाणा में, तो सबसे ज़्यादा हरियाणा में जो पशु हैं भाई वो कहाँ पे हैं? तो आपका Hisar, magnet city, steel city जहाँ पे जिसको कहते हैं, हिसार के अंदर है। और कितने हैं? छः लाख सत्तावन हज़ार पाँच सौ बत्तीस हैं। आपको ये आंकड़ा याद करने की ज़रूरत नहीं है, बट ये मैंने आपको प्रूफ के साथ बताया कि हाँ कि हिसार में सबसे ज़्यादा और कितने हैं, तो छः लाख सत्तावन हज़ार पाँच सौ बत्तीस। मैं बार बार ये बात कह रहा हूँ कि मेरे खुद के आंकड़े नहीं है भाई, ये पशुधन हरियाणा गवर्नमेंट की साइट पे सार्वजनिक किए हुए हैं, पब्लिक किए हुए हैं, आप भी जाके चेक कर सकते हो। सबसे कम नैनो सिटी में पाए जाते हैं भाई पंचकुला। अब देखो कैसे मैं याद रखता हूँ भाई, सबसे ज़्यादा जो क्षेत्रफल है वो किसका है? सिरसा का है। पर सिरसा में सबसे ज़्यादा पशु नहीं है। सबसे ज़्यादा पशु कहाँ पे है? हिसार है, क्योंकि हिसार नंबर दो पे है किसके अंदर? क्षेत्रफल के अंदर। और सिरसा किससे अलग हुआ है? हिसार से। तो आप किसकी मानोगे पशु सबसे ज़्यादा में किसकी मानोगे? तो हिसार की मानोगे, जो कि कितने हैं? छः लाख सत्तावन हज़ार पाँच सौ बत्तीस है। और सबसे कम किस में है? पंचकुला। देखो पंचकुला जो है, हालांकि एरिया में सबसे कम फरीदाबाद है, और उससे जो नीचे है, मतलब सबसे कम पे फरीदाबाद और सेकंड प्लेस पे जो एरिया में सबसे कम है वो पंचकुला ही है। तो पंचकुला में सेकंड नंबर पे कितने हैं? केवल एक लाख अट्ठावन हज़ार इकहत्तर, ठीक है, एक लाख अट्ठावन सौ इकहत्तर सॉरी। तो पंचकुला छोटा सा है, याद रख लो। और सबसे कम पशु भी कहाँ पे है? वहाँ पे है। हालांकि एरिया में सबसे कम कौन सा है? तो फरीदाबाद है, ये चीज़ याद रखना, ठीक है। <clears throat> सबसे ज़्यादा पशु भैंस कहाँ पे पाई जाती है? सबसे ज़्यादा भैंस सबसे ज़्यादा भैंस पाई जाती है भाई कहाँ पे? हिसार में पाई जाती है। सबसे ज़्यादा पशु हिसार में। तो हमारे लिए भैंस क्या है भाई? भैंस का दूध जो है वो बहुत है ना, पहलवानों के लिए बहुत ज़रूरी होता है, बहुत इच्छा से पीते हैं, बहुत शौक से पीते हैं। तो सबसे ज़्यादा भैंस जो है वो कहाँ पे पाई जाती है? हिसार में। और पशु भी कहाँ है? तो हिसार में है। और छः लाख छब्बीस हज़ार चार सौ छियासी है। सबसे कम कहाँ पे है? पंचकुला। पशु भी पंचकुला और भैंस भी कहाँ पे है सबसे कम? तो पंचकुला में। गायें गायें सबसे ज़्यादा कहाँ पे पाई जाती हैं? तो सिरसा में पाई जाती हैं। गायें सबसे ज़्यादा कहाँ पे पाई जाती हैं? तो सिरसा में पाई जाती हैं, दो लाख पैंतीस हज़ार सात सौ पिछहत्तर। और सबसे ज़्यादा गौशाला या गौशाला, सबसे ज़्यादा गौशाला भी कहाँ पे है या गौशाला भी कहाँ पे है? तो सबसे ज़्यादा गौशाला हरियाणा के अंदर कहाँ है? तो सिरसा के अंदर है।
जिसका क्षेत्रफल क्या है भाई, सबसे ज़्यादा है। अब गायें क्या है भाई, गायें जो है वो आ, हमारे गौ माता है, ठीक है, गायें है ना। तो गायें सबसे ज़्यादा कहाँ पे है, सिरसा में। गाय को एरिया क्या चाहिए, ज़्यादा चाहिए, कुछ ऐसा करके याद रख लो। गाय को एरिया सबसे ज़्यादा चाहिए चरने के लिए, तो गायें सबसे ज़्यादा कहाँ पे है, सबसे बड़े एरिया के अंदर है, सिरसा के अंदर है, ठीक है। गाय माता को एरिया हमने ज़्यादा दिया हुआ है, हमने गाय माता को क्या है, एरिया ज़्यादा दिया हुआ है क्योंकि गाय हमारी माता है। और भैंस को हमने जो है वो एरिया कौन सा दिया हुआ है, नंबर दो का, ठीक है भाई। गाय और भैंस में हालांकि प्रोटीन वगैरह जो है वो फैट वगैरह भैंस के दूध में ज़्यादा होती है, पर ज़रूरी किसका दूध है, गाय का दूध ज़रूरी है, ठीक है। तो इसी वजह से हमने गाय को ज़्यादा एरिया दिया हुआ है। ज़्यादा एरिया का मतलब क्या है, सिरसा, सिरसा जिसका कि एरिया सबसे ज़्यादा है, इसलिए हमने वो किसको दिया हुआ है, तो गाय को दिया हुआ है। सबसे कम की अगर मैं बात करूं, गौशाला याद रखना, पूछा गया सवाल है H S S C द्वारा, किसमें सबसे ज़्यादा है, तो सिरसा में। सबसे कम कहाँ है, मेवात। मेवात में क्या है, मुस्लिम है। मुस्लिम है तो गाय है, तो आप समझ ही सकते हैं। तो तीन तीस हज़ार अट्ठासी, इस पर मैं ज़्यादा कुछ नहीं बोलूँगा। आगे घोड़े, भाई घोड़ा सबसे ज़्यादा कहाँ पे है, गुरुग्राम पे है। ठीक, एक यूट्यूब पे बड़ा फेमस टीचर है, ठीक है, उड़ान करवाता है वो बच्चों को अंतरिक्ष में, तो उसने हालांकि KARNAL बताया हुआ है पर ये सही नहीं है। पशुधन की साइट पे गुरुग्राम में सबसे ज़्यादा घोड़े दिखाए हुए हैं। तो घोड़े गुरुग्राम में कितने हैं, तो सात सौ दस घोड़े हैं। और इसको मैं कैसे याद रखूँगा भाई, ग से घोड़ा, घ से घोड़ा, मतलब यहाँ होता तो ये वाले ग से है, घड़ी वाले ग से, पर मैं याद रखता हूँ ग से घोड़ा, ग से गुरुग्राम, घ से घोड़ा, घ से गुरुग्राम। तो घोड़े सबसे ज़्यादा कहाँ हो जाएंगे, गुरुग्राम। घोड़े सबसे ज़्यादा गुरुग्राम के अंदर कितने, सात सौ दस। और भाई पंचकूला, पंचकूला क्या है, चंडीगढ़ के पास है, बसें वसें ज़्यादा चलती हैं, ठीक है, ऑटो ज़्यादा है, हर चीज़ ज़्यादा, तो उन्हें घोड़े घाड़े की ज़रूरत ही नहीं है। कुछ ऐसा करके याद रख लो। तो कितने हैं मात्र, सबसे कम है, देखो नीचे सबसे कम है, ऊपर जहाँ पे भी लिखा है वो सबसे ज़्यादा है, कंफ्यूज नहीं होने का है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है भेड़। भेड़ सबसे ज़्यादा कहाँ है, भिवानी। भ से भेड़ है, देखो भ से भेड़, भ से क्या हो जाएगा, भिवानी। ये डाटा नहीं पूछेगा आपसे कि कितनी है, बट कहाँ पे ज़्यादा है ये पूछ सकता है। तो भ से भेड़, भ से भिवानी, भ से हरियाणा का कोई और जिला है ही नहीं, तो भ से भेड़ है, भ से भिवानी है। भिवानी में सबसे ज़्यादा क्या पाई जाएंगी, भेड़ पाई जाएंगी। सबसे कम की अगर मैं बात करूं भेड़, तो कहाँ पे है, तो गुरुग्राम के अंदर है। सबसे कम भेड़ कहाँ पे है, तो गुरुग्राम। आगे बढ़ते हैं भाई बकरी। बकरी बकरी सबसे ज़्यादा कहाँ पाई जाती है, सिरसा। अब देखो कैसे याद रखेंगे भाई, गायें सबसे ज़्यादा कहाँ थी, सिरसा थी। भाई गायें क्योंकि एक बड़ा ही होली एनिमल है, पवित्र पशु है हमारे लिए, तो गाय को हमने सबसे ज़्यादा एरिया दिया हुआ था। बकरी का दूध भी जो है वो बहुत ज़रूरी होता है हमारे लिए, क्यों कि भाई जब प्लेटें वगैरह, प्लेटलेट्स जो हैं मनुष्य के अंदर अगर कम हो जाती हैं तो डॉक्टर सलाह देते हैं कि इसको बकरी का दूध पिलाओ, इससे प्लेट्स जो हैं, जो प्लेटलेट्स हैं वो बहुत जल्दी बढ़ते हैं। तो इसलिए हमने बकरी को भी क्या दिया, भाई बकरी हमारे लिए ज़रूरी बहुत ज़्यादा है, इसलिए हमने इसको ज़्यादा एरिया दिया हुआ है। मतलब कहाँ पे दिया हुआ है? सिरसा। क्या मेरी बात समझ पा रहे हो भाई? सिरसा का एरिया सबसे ज़्यादा है, बकरी हमारे लिए ज़रूरी, इसलिए हमने सबसे ज़्यादा एरिया इसको दे दिया सिरसा। और सबसे ज़्यादा गौशाला याद रखना सिरसा में। अच्छा, गाय से एक चीज़ ये भी बता दूं मैं आपको कि भारत में सबसे ज़्यादा गायें, भारत में अगर कोई पशु सबसे ज़्यादा है, सॉरी भारत में अगर कोई पशु सबसे ज़्यादा है तो वो कौन सा है? तो वो आपका गाय ही है भारत में सबसे ज़्यादा। और किस राज्य में सबसे ज़्यादा पाई जाती है? तो डब्ल्यू बी, डब्ल्यू बी बोले तो वेस्ट बंगाल, पश्चिम बंगाल में सबसे ज़्यादा पाई जाती है। भारत में सबसे ज़्यादा पशु कौन सा? गाय। गाय कहाँ पाई जाती है सबसे ज़्यादा, किस राज्य में? तो पश्चिम बंगाल में। तो बकरी को कहाँ दोगे? बकरी को ज़्यादा एरिया दोगे क्योंकि प्लेट्स आपको बढ़ानी है, प्लेटलेट्स बढ़ानी है, डेंगू वगैरह में यही तो होता है, प्लेटलेट्स कम हो जाती हैं। तो सिरसा हमने इसको दे दिया। कम कहाँ पे है? तो सबसे कम कहाँ पे है? भाई पानीपत के अंदर है, ये चीज़ याद रखना। गधे, ठीक है, गधे सबसे ज़्यादा कहाँ है? तो पलवल के अंदर है। गधे सबसे ज़्यादा कहाँ पे है? पलवल के अंदर है। गधे को काम करते हुए पल का कोई पता नहीं चलता, पल मतलब समय का कोई पता नहीं चलता, वो काम करता रहता है, ठीक है। तो गधे कहाँ पे है सबसे ज़्यादा? पलवल में। गधे को काम करते हुए किसी पल का पता नहीं चलता, कब काम खत्म हुआ कब नहीं, वो करता रहेगा, ठीक है, गधे की तरह काम करता रहेगा, गधा ही है। तो गधे सबसे ज़्यादा कहाँ पाए जाते हैं भाई? पलवल में। सबसे कम कहाँ है? तो मिक्सी सिटी अम्बाला के अंदर है, ठीक है, याद रखना भाई। <clears throat> Next है ऊंट। ऊंट सबसे ज़्यादा कहाँ? सिरसा। अब देखना भाई, सिरसा आपको पता है हरियाणा का सबसे पश्चिमी जिला है और किससे लगता है? राजस्थान से लगता है। राजस्थान रेगिस्तान, और रेगिस्तान का जहाज किसको बोला जाता है? तो ऊंट को बोला जाता है, इसलिए ऊंट भी सबसे ज़्यादा कहाँ पे हो गए? सिरसा में हो गए। और कम कहाँ पे? अंबाला है ही नहीं, जीरो है, ठीक है। खच्चर, खच्चर सबसे ज़्यादा कहाँ है? झज्जर के अंदर है। और कम कहाँ पे है? पानीपत के अंदर। खच्चर को कैसे याद रखते हैं हम भाई? खच्चर झज्जर। अब देखो खच्चर में भी च और आधा च और पूरा च आ रहा है, झज्जर में भी आधा च और पूरा झ आ रहा है। तो खच्चर झज्जर, खच्चर झज्जर, आधा च बड़ा ज, आधा ज बड़ा च, ठीक है। तो खच्चर झज्जर, खच्चर जैसा कौन सा जिला है? मतलब भाई अपमान नहीं कर रहे, बात समझना, याद रखने के लिए, खच्चर झज्जर, खच्चर झज्जर। हालांकि शहीदों का शहर है भाई झज्जर, ठीक है, अपमान नहीं कर रहा मैं, समझना, याद रखने के लिए खच्चर झज्जर, खच्चर झज्जर, आधा च पूरा च, आधा ज पूरा ज। सबसे कम कहाँ? तो पानीपत। हाथी, हाथी सबसे ज़्यादा कहाँ पे? तो यमुनानगर में केवल चार ही पाए जाते हैं। हालांकि क्यों यमुनानगर कैसे याद रखेंगे भाई? यमुनानगर क्या है, एक तो यमुना के नज़दीक है, हाथियों को पानी वानी क्या चाहिए? ज़्यादा चाहिए ना, यमुना के नज़दीक है, पानी वानी ज़्यादा चाहिए, तो भाई बड़ा है हाथी विशाल में गज, तो उसको पानी वानी ज़्यादा चाहिए, तो वो कहाँ ही रहेगा? यमुनानगर के पास, यमुना नदी के पास रहेगा, ठीक है। उसके बाद आ जाते हैं सुअर पे। भाई सुअर, स से सुअर है, स से ही सोनीपत है, स से सुअर, स से सोनीपत, स से सुअर, स से सोनीपत सबसे ज़्यादा, सबसे कम कहाँ पे? मेवात में, ठीक है। मेवात में सुअर क्या है? सबसे कम है, है ना। <clears throat> Mewat में पढ़े लिखे भी क्या है? सबसे कम है, है ना, हरियाणा के अंदर। कुत्ते, अब कुत्ता क्या है भाई, सबसे ज़्यादा कहाँ पे पाया जाता है? गुरुग्राम, है ना, जर्मन शाफ्ट है, ऐसे ऐसे। अब महंगे महंगे कुत्ते, गुरुग्राम जो है ये हरियाणा की आर्थिक राजधानी है, फाइनेंशियल कैपिटल है हरियाणा की, और भारत की फाइनेंशियल कैपिटल मुंबई को कहा जाता है। हालांकि हरियाणा की राजधानी चंडीगढ़ है, भारत की राजधानी दिल्ली है, आर्थिक राजधानी मुंबई, हरियाणा की कौन सी? गुरुग्राम। कुत्ता सस्ता तो है नहीं, सस्ता नहीं है तो कुत्ता कहाँ पे पाया जाएगा सबसे ज़्यादा? गुरुग्राम। गुरुग्राम क्योंकि हरियाणा की क्या है? आर्थिक राजधानी है, फाइनेंशियल कैपिटल है। और कम कहाँ पे होंगे कुत्ते? तो मेवात में होंगे भाई। ये तुम अपने आप थोड़ा बहुत ट्रिक विक लगा लो याद रखने के लिए। आगे बढ़ते हैं। खरगोश, खरगोश की अगर मैं बात करूँ भाई, खरगोश सबसे ज़्यादा कहाँ पाए जाते हैं? तो मेवात में पाए जाते हैं, ठीक है। और सबसे कम कहाँ पाए जाते हैं? तो यमुनानगर में पाए जाते हैं। तो ये हरियाणा की पशु जनगणना थी। मैं इधर हो जाता हूँ, आप एक बार अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लो, बाद में नोट कर लेना। मैं थोड़ा सा एक ओवरऑल जिस्ट दे देता हूँ कि जैसे सिरसा के अंदर क्या क्या ज़्यादा है। मैंने क्या बताया था भाई, सिरसा वालों को एक तो गाय देनी है हमें, क्यों? क्योंकि गाय हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, गाय को हमने एरिया ज़्यादा दिया हुआ है चरने के लिए, ठीक है। और क्या देनी है? बकरी बहुत ज़रूरी है हमारे लिए, बकरी, क्योंकि प्लेटलेट्स जब कम हो जाती हैं तो बकरी का दूध ही सबसे ज़रूरी होता है। तो बकरी को भी हमने ज़्यादा एरिया दिया कि भाई ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में हो, हमें दूध चाहिए। तो कुछ ऐसा। ऊँट सबसे ज़्यादा वो मैंने बता ही दिया राजस्थान। तो मैं थोड़ा सा आपको जिस्ट बता रहा हूँ कि सिरसा के अंदर क्या क्या सबसे ज़्यादा है। सिरसा के पास आपको जो सबसे ज़्यादा मिलेगा वो मिलेगा भाई, हालांकि यहाँ से भी आप देख सकते हो, तो सिरसा के पास जो सबसे ज़्यादा मिलेगा वो मिलेगा गाय, गाय, बकरी और तीसरे मिलेंगे ऊंट, राजस्थान रेगिस्तान का जहाज जिसे कहते हैं। गुरुग्राम की अगर मैं बात करूं भाई, गुरुग्राम से अगर आपको याद हो मैंने बताया था ग से गुरुग्राम और ग से घोड़ा, ठीक है, तो घोड़ा और कुत्ता दोनों कहाँ पे हैं सबसे ज़्यादा? तो गुरुग्राम के अंदर हैं, ठीक है। हिसार की अगर मैं बात करूं, हिसार, हिसार के अंदर क्या है भाई, हरियाणा में सबसे ज़्यादा पशु जिस ज़िले में है वो किस में है? तो हिसार में है। सबसे ज़्यादा भैंस, भैंस कहाँ पाई जाती हैं? तो हिसार के अंदर पाई जाती हैं, ठीक है। और सबसे ज़्यादा पशु भी कहाँ है? तो हिसार के अंदर है। एक चीज़ याद रखना भाई, हिसार के अंदर प्रजनन केंद्र भी है। कौन सा प्रजनन केंद्र है? अश्व प्रजनन केंद्र भी है। अश्व मतलब घोड़े का पर्यायवाची है। अश्व प्रजनन केंद्र कहाँ पे है? तो हिसार के अंदर है। और अगर मैं बात करूँ तो भैंस, भैंस प्रजनन केंद्र भी कहाँ पे है? तो हिसार में ही है भाई। और अगर बात की जाए भेड़, भेड़ प्रजनन केंद्र भी कहाँ पे है? तो हिसार के अंदर है, ठीक है। तो हिसार में सबसे ज़्यादा क्या पाई जाएंगी? तो भैंसें पाई जाएंगे।
बात करें भिवानी की, तो भिवानी में सबसे ज़्यादा क्या थी भाई? ब से भिवानी था, ब से क्या था? भेड़। ये तो मुझे लगता है आपको भूलना नहीं चाहिए। सुअर स से, और स से ही क्या है? सोनीपत। तो सोनीपत के अंदर सबसे ज़्यादा क्या है? तो सुअर है। और यहाँ लिख रहा हूँ झज्जर के लिए मैंने बताया था भाई, झज्जर खच्चर, खच्चर झज्जर, खच्चर झज्जर, है ना, च छो चो झो चो झो, आधा च च आधा झ झ, मतलब खच्चर शब्द की बनावट किसके जैसी है? तो झज्जर के जैसी है। तो आशा करता हूँ कि ये आपको पसंद आया होगा टॉपिक, और अच्छे से इसके नोट्स बना लेना, और जो ट्रिक बताई थी वो एक देख लेना कि भाई जो है भैंस सबसे ज़्यादा हिसार में जो मैंने बताया था कि गायें सबसे ज़्यादा ज़रूरी है भैंस से, इसलिए गाय को हमने सबसे ज़्यादा एरिया दिया। नंबर दो पे भैंस ज़रूरी है, तो नंबर दो का एरिया हिसार का, क्योंकि एरिया नंबर दो है ना बच्चे, बात समझ रहे हो, सिरसा एरिया में नंबर वन है, दूसरे पे कौन है? तो हिसार है, इसलिए हमने सबसे ज़्यादा भैंस किसको दी? हिसार को दी। बकरी हमारे लिए बहुत ज़रूरी, तो किसको दी? हिसार को दी। बात समझ रहे होंगे, ठीक है। और जैसे देखा जाए हिसार के अंदर क्या है, <clears throat> सॉरी बकरी जो है हमें बहुत ज़्यादा चाहिए, तो हमने किसको दी? सिरसा को दी, my mistake, ठीक है, क्योंकि बकरी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है तो सिरसा को दी है। ऊँट राजस्थान से लगता है भाई, सिरसा हरियाणा का पश्चिमी ज़िला है, राजस्थान से लगता है तो रेगिस्तान, रेगिस्तान में क्या चाहिए हमें? ऊँट चाहिए, रेगिस्तान का जहाज ऊँट को कहा जाता है। तो आशा करता हूँ कि ये पसंद आया होगा। और अभी हम कुछ एक क्वेश्चन करंट अफेयर्स के भी पढ़ेंगे वैसे, ये नहीं कि यार मैं उनमें से नहीं हूँ कि अपना ठीक है कि अपना पब्लिसिटी के लिए एक टॉपिक करवा दिया और अपना चले गए, दस मिनट की वीडियो बना दी कि बच्चा आराम से देख ले। भाई पेपर नज़दीक है, ज़्यादा से ज़्यादा सिलेबस हमें करना है, और थोड़ी सी वीडियो अगर लंबी हो जाए तो ये मत सोचा करो कि यार पढ़ना ही नहीं, ठीक है बस हो गया, इतना ही करना था। भाई पेपर नज़दीक है, अभी देखो ग्राम सचिव की डेट आ गई, अभी जनवरी में वो भी डेट आ चुकी है, स्टाफ नर्स की भी आ चुकी है, सुपरवाइज़र की भी आ चुकी है, लैब अटेंडेंट की भी आ चुकी है, ठीक है। <clears throat> तो एम है ना, तो थोड़ा सा भाई सीरियस हो जाओ, बाकी एग्ज़ाम भी जल्द आ जाएंगे, हरियाणा POLICE का भी आ जाएगा, एस आई बनने का कुछ एक का सपना होगा आप में से, कांस्टेबल बनना होगा, ठीक है, तो वो भी एग्ज़ाम ज़्यादा दूर नहीं है। पटवारी है, कोऑपरेटिव सोसाइटी सब इंस्पेक्टर है, सब एग्ज़ाम हो जाएंगे अपने टाइम पे, थोड़ा थोड़ा टाइम ही और लेंगे। मार्च तक आप मान के चलोगे काफ़ी सारे एग्ज़ाम होंगे, शिद्दत से पढ़ते रहो यार। एग्ज़ाम H S S C कभी भी ले ले, आपकी तैयारी सौ परसेंट होनी चाहिए, ऐसा पढ़ो, ठीक है। चलते युद्ध में तैयारियां नहीं होती, चलते युद्ध में तैयारियों का समय बीत जाता है। युद्ध में आप तैयारियां नहीं करोगे फिर आपको युद्ध लड़ना ही है, चाहे आप हारो चाहे जीतो। और पेपर भी आज युद्ध बन चुका है, जंग बन चुका है, जिसको पता नहीं कितने लाखों लाखों बच्चे जो हैं वो प्रिपेयर कर रहे हैं। वैकेंसियाँ कितनी हैं बच्चे, वैकेंसियाँ कितनी हैं हरियाणा POLICE के अंदर तो चलो काफ़ी अच्छी हैं, बम्पर है, बट और एग्जाम्स में कितनी आती हैं, सात सौ, आठ सौ, हज़ार। तो टॉप में से हज़ार, क्लर्क में तो वैकेंसियाँ बहुत सारी थी, अड़तालीस सौ उनचास सौ के आसपास थी, ठीक है। यहाँ ग्राम सचिव में तो वैकेंसी ही नहीं है। बहुत मेहनत करनी पड़ेगी भाई, सीरियस हो जाओ, वीडियो लंबी लंबी मत देखो, जितना करवाया जा रहा है उतना करो, ठीक है। अभी मैं इसको मिटा दूंगा और करंट अफेयर शुरू करते हैं। चलिए चलिए बच्चे, कुछ करंट अफेयर के क्वेश्चन है, अवार्ड से रिलेटेड है, बहुत इंपॉर्टेंट है। हरियाणा स्पोर्ट्स से एक क्वेश्चन पूछता ही पूछता है, और ख़ासकर तब जब हरियाणा के बच्चों ने नाम रोशन किया हो। तो सबसे पहला अर्जुन अवार्ड, अर्जुन अवार्ड जो कि हरियाणा के कितने खिलाड़ी, मैं देश की बात नहीं कर रहा अब यहाँ पे, देश के लिए अगर वीडियो देखनी है तो संदीप सर ने स्पोर्ट्स की वीडियो बना रखी है, वहाँ देखना। अर्जुन अवार्ड हरियाणा के कितने खिलाड़ियों को मिला है? तो भाई हरियाणा के छः खिलाड़ियों को अर्जुन अवार्ड मिला है। जैसा कि मैंने बताया था कि हरियाणा का सबसे बड़ा, पिछली वीडियो में बताया था, हरियाणा का सबसे बड़ा पुरस्कार, खेल पुरस्कार कौन सा है? तो भीम पुरस्कार है, जो कि हरियाणा का राज्यपाल बाकायदा देता है। तो अर्जुन अवार्ड मिला है छः खिलाड़ियों को। कौन कौन से हैं छः खिलाड़ी? मनु भाकर, लिखा हुआ है आपके सामने, बढ़िया से स्क्रीनशॉट लो और कॉपी पे टापो। मनु भाकर शूटर की खिलाड़ी हैं, झज्जर के गुरैया गांव से हैं, और यही वो खिलाड़ी हैं जिन्होंने मात्र सोलह साल सोलह साल की आयु में कॉमनवेल्थ गेम्स के अंदर शूटिंग में गोल्ड मेडल जीता था अभी, जो कि ग्लासगो ऑस्ट्रेलिया में हुए थे। तो <clears throat> Manu Bhaker shooter की खिलाड़ी हैं, ठीक है, झज्जर के गुरैया गांव से सोलह साल की मात्र उम्र में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था शूटिंग के अंदर, याद रखना। दीपिका ठाकुर हॉकी हैं जिनको मिला है, मनीष कौशिक बॉक्सर है, मनीष नारवाल है। आगे बच्चे ये भी लिखा हुआ है पैरा शूटर है, मतलब किस खेल से संबंधित है। और मनीष कौशिक जी जो हैं ये भिवानी से हैं, जिले से। तो ये भी पूछ सकता है कि आ, मनीष नारवाल कहाँ से हैं, जो कि पैराशूटर के खिलाड़ी हैं, तो ये भी याद रखना फरीदाबाद ज़िले से हैं, ऐसा भी पूछा जा सकता है। तो ये है दीपक ठाकुर, पूरा नाम है दीपक ठाकुर, जो कि कबड्डी के खिलाड़ी हैं, तो रोहतक से हैं। सवाल कैसे भी पूछ सकता है, हरियाणा के कितने खिलाड़ियों को अर्जुन अवार्ड मिला? जी छः खिलाड़ियों को मिला, ठीक है। मनु भाकर कौन से खेल से संबंधित हैं? शूटर से। किस जिले से हैं? झज्जर जिले से हैं। ऐसे पूछ लेगा कि मनीष कौशिक जो कि भिवानी जिले से हैं, कौन सा खेल खेलते हैं? बॉक्सर। तो हर तरीके से पूछ सकता है बच्चे। अर्जुन अवार्ड मिला है तो इंपॉर्टेंट है। मैंने बताया था भीम अवार्ड हरियाणा का सबसे बड़ा खेल अवार्ड है, स्पोर्ट्स अवार्ड है, जिसमें बाकायदा राशि पाँच लाख है। अर्जुन में भी पाँच लाख थी, परंतु बढ़ा के पाँच से कितनी कर दी गई? तो पंद्रह लाख कर दी गई। किसके अंदर? अर्जुन अवार्ड के अंदर कर दी गई, ये चीज याद रखना। और पहले ये मानते थे कि भीम अवार्ड किसके बराबर है, तो अर्जुन अवार्ड के बराबर है। द्रोणाचार्य अवार्ड जो कि सर्वश्रेष्ठ कोच को दिया जाता है, पंद्रह लाख रुपए राशि बढ़ा दी है, पहले इतनी नहीं थी भाई, पांच लाख थी, बढ़ा दी गई, पंद्रह लाख कर दी अर्जुन अवार्ड में। द्रोणाचार्य अवार्ड हरियाणा के दो, ओम प्रकाश दहिया और कृष्ण कुमार, सर्वश्रेष्ठ कोच को दिया जाता है। तो ध्यानचंद अवार्ड मनप्रीत सिंह कबड्डी के खिलाड़ी को मिला और कृष्ण कुमार नेत्रपाल हुड्डा इनको मिला, ध्यानचंद अवार्ड मिला। तो ये पहलवान है नेत्रपाल हुड्डा भाई, कुश्ती लड़ते हैं, पहलवान पहलवान पहलवान, हाँ।
कुश्ती के खिलाड़ी हैं। और ये सारे अवार्ड जो हैं ये खेल दिवस पे दिए गए उनतीस अगस्त को, और खेल दिवस उनतीस अगस्त को मनाया जाता है। उनतीस अगस्त को ही जन्म हुआ था उन्नीस सौ पाँच को हॉकी के जादूगर, हॉकी के जादूगर ध्यानचंद का। हॉकी के जादूगर बोला जाता था ना, मैजिशियन ऑफ हॉकी। और बोलते हैं कि जब जर्मनी में ओलंपिक्स हुए थे तो जो जर्मनी का जो डिक्टेटर था एडोल्फ हिटलर, वो इनकी खेलने से इतना प्रभावित हुआ कि इन्हों उसने इनको जर्मनी की तरफ से खेलने का न्योता दिया था। पर ये सच्चे देशभक्त थे, बोले कि नहीं मैं खेलूंगा तो अपने देश की तरफ से खेलूंगा। उस डिक्टेटर, उस आक्रांता को इन्होंने बोल दिया था। तो उन्हीं का जन्म है उनतीस अगस्त को उन्नीस सौ पाँच, जिनको कि ऑफर दिया गया था जर्मनी के नेता एडोल्फ हिटलर द्वारा, डिक्टेटर ही कहेंगे एडोल्फ हिटलर। अच्छा, एक चीज़ हिटलर से ये चीज़ याद रखना, याद आ गया कि क्या सुभाष चंद्र बोस जी को नेताजी कह के पुकारने वाला व्यक्ति जो है सबसे पहले वो कौन है, तो एडोल्फ हिटलर। एडोल्फ हिटलर ने ही लीडर कहा था किसको, सुभाष चंद्र बोस को। अगला इंपॉर्टेंट स्पोर्ट्स से ये है कि भाई चौवालीसवां खेलो इंडिया गेम्स, सॉरी चौवालीसवें नहीं, my mistake, चौथे, फोर्थ, चौथे खेलो इंडिया गेम्स कहाँ पे होंगे, तो हरियाणा के पंचकुला नैनो सिटी के अंदर होंगे दो हज़ार इक्कीस के अंदर। इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जा सकता है कि चौथे खेलो इंडिया गेम्स का आयोजन कहाँ पे किया जाता है, तो हरियाणा के किस जिले में, पंचकुला में। एक मैंने आप सोच रहे होंगे कि राजीव गांधी अवार्ड नहीं सर आपने लिखवाया, जो कि स्पोर्ट्स का सबसे बड़ा अवार्ड है, राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड, वो मैं पिछली वीडियो में बता चुका हूँ, बट फिर से बता देता हूँ कि हरियाणा के दो व्यक्तियों को मिला, रानी रामपाल और विनेश फोगाट। रेसलर हैं विनेश फोगाट, और रानी रामपाल किससे संबंधित है, तो हॉकी खेलती हैं, शाहबाद से हैं। हॉकी का गढ़ भी किसको कहा जाता है, तो शाहबाद को कहा जाता है। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार देश का सबसे बड़ा पुरस्कार, जिसमें बाकायदा राशि पहले साढ़े सात लाख रुपए थे, बढ़ा के कितनी कर दी, तो पच्चीस लाख कर दी। सबसे पहला उन्नीस सौ इक्यानवे में दिया गया था, विश्वनाथन आनंद को दिया गया था। और अब के साल का हरियाणा के दो हरियाणा के दो खिलाड़ियों को मिला है, जिनका नाम है रानी रामपाल और विनेश फोगाट। रेसलर और रानी रामपाल क्या है, हॉकी की खिलाड़ी हैं। और खेलो इंडिया याद रखना, चौथे खेलो इंडिया गेम्स दो हज़ार इक्कीस कहाँ पे होंगे, तो पंचकुला के अंदर होंगे। मिटा देता हूं दोस्त, आगे बढ़ते हैं, कुछ एक और करते हैं। चलिए <clears throat> तो अर्जुन अवार्ड जो है भाई हरियाणा के कितने खिलाड़ियों को मिला है, तो हरियाणा के टोटल छः खिलाड़ियों को अर्जुन अवार्ड मिला है, जिसमें बाकायदा जो राशि है, इनामी राशि है, वो कितनी कर दी है, बढ़ा के पाँच लाख से बढ़ा के पंद्रह लाख कर दी है। पहले इसको किसके इक्वल मानते थे, तो भाई भीम अवार्ड के इक्वल मानते थे, जो कि हरियाणा का सबसे बड़ा खेल अवार्ड है। बढ़ते हैं आगे, चलिए मेरे दोस्त नेक्स्ट है कि भाई हरियाणा के अंदर सी I D के सी I D के नए चीफ बनाए गए हैं। सवाल पूछ सकता है आलोक मित्तल, आलोक मित्तल साहब को सी I D का न्यू चीफ बनाया गया। सी I D क्या है? Crime investigation department. C I D जो है वो स्टेट के अंदर आती है और एक सी बी आई होती है क्राइम ब्रांच इन्वेस्टिगेशन, वो सेंटर के अंदर आती है। ये चीज़ ध्यान रखना। नेक्स्ट है भाई कि ये जो दो हज़ार बीस वर्ष है, दो हज़ार बीस वर्ष हरियाणा सरकार ने इसको सुशासन वर्ष सुशासन वर्ष मनाने का संकल्प लिया है, या उन्होंने ये बोला है कि दो हज़ार बीस वर्ष जो है ये सुशासन वर्ष मनाया जाएगा। ठीक है, सुशासन मतलब गुड गवर्नेंस, इंग्लिश में कहते हैं गुड गवर्नेंस, गवर्नेंस वर्ष मनाया जाएगा। कौन सा? दो हज़ार बीस। ये सवाल बाकायदा पूछ चुका है, दोबारा फिर से पूछा जा सकता है, तो याद रखना। सुशासन वर्ष के रूप में मनाने का निर्णय लिया है किस साल को? तो दो हज़ार बीस को। ठीक है, अभी दो हज़ार तो दो हज़ार बीस सुशासन वर्ष है। और एक चीज याद रखना, गुड गवर्नेंस इंडेक्स भी आया था भाई। गुड गवर्नेंस इंग्लिश में सुशासन को ही क्या कहते हैं? तो गुड गवर्नेंस ही कहते हैं। तो गुड गवर्नेंस इंडेक्स आया था, सूची आई थी, कब रिलीज हुई थी? तो पच्चीस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को, जिसमें हरियाणा हरियाणा जो था वो सातवें स्थान पे था और पहले स्थान पे था आपका टी एन, टी एन बोले तो तमिलनाडु था। तो याद रखना सुशासन वर्ष दो हज़ार बीस को सुशासन वर्ष के रूप में मनाने का निर्णय लिया। गुड गवर्नेंस इंडेक्स में हरियाणा का नंबर क्या है? सात, पहला नंबर है पच्चीस तमिलनाडु, और पच्चीस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस को गुड गवर्नेंस इंडेक्स जारी किया गया था। पच्चीस दिसंबर को ही जन्म है किसका? तो प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी का जन्म दिवस है पच्चीस दिसंबर, याद रखना। ठीक है, उसी दिन गुड गवर्नेंस इंडेक्स को क्या किया गया था? तो जारी किया गया था। तो इससे पहले मैंने बताया सी I D, C I D के चीफ किसको बनाया गया? तो आलोक मित्तल को बनाया गया। C I D crime investigation department किसके अंडर आता है? तो हरियाणा सरकार के अंदर आता है, स्टेट गवर्नमेंट के अंतर्गत आता है। और सी बी आई जिसकी की फुल फॉर्म है सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन, जो कि किसके अंतर्गत आती है? तो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर आती है। सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन ये है क्राइम इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट। ठीक है, नेक्स्ट है भाई नूह, मेवात का नाम, नया नाम नूह है। नूह जो नगर पालिका है, नगर पालिका उसको दर्जा दे दिया गया है नगर परिषद का। नगर परिषद का दर्जा मिला है, किसको मिला है? तो नूह नगर पालिका को मिला है। अब नूह नगर परिषद हो गया है। तो हरियाणा में ऐसा करने से टोटल नगर परिषद जो है वो हो गई है इक्कीस, टोटल इक्कीस है, इक्कीस नगर परिषद है। बाकायदा इसके लिए हरियाणा नगर पालिका संशोधन विधेयक जो था वो पारित किया गया था दो हज़ार बीस, जिसके द्वारा नूह नगर पालिका को दर्जा दिया गया नगर परिषद का। और अब टोटल हो गई हैं तो कितनी हो गई हैं? इक्कीस नगर परिषद हो गई हैं। और नगर पालिका की अगर मैं बात करूं, नगर पालिका तो नगर पालिका भाई पहले अट्ठावन थी, नू को मिला के एक नू हटा दिया तो अब हो गई कितनी, तो सत्तावन नगर पालिका हो गई है, ठीक है। नेक्स्ट है अभी हरियाणा विधानसभा ने हरियाणा विधानसभा ने अपनी पहली मासिक पत्रिका रिलीज की है जिसका नाम है सदन संदेश। सदन संदेश। तो पूछेगा सदन संदेश किसकी मासिक पत्रिका है, तो हरियाणा विधानसभा की। या ऐसे पूछेगा हरियाणा विधानसभा द्वारा जारी की गई पहली मासिक पत्रिका कौन सी है, तो सदन संदेश। और कब जारी की थी, तो भाई ये अगस्त से शुरू हुई थी, ठीक है। पहली आ, सदन संदेश हरियाणा विधानसभा की मासिक पत्रिका है, अगस्त से शुरू हुई थी सदन संदेश, ठीक है। और इसका विमोचन किया था भाई, तो किसने किया था, तो सी एम ने इसका क्या किया था, तो विमोचन किया था। और उन्होंने विधानसभा में, है ना, भगवान श्री कृष्ण के रथ पर, भगवान श्री कृष्ण का रथ और श्रीमद् भागवत गीता का जो चित्र है वो भी क्या किया था उन्होंने, अनावरण किया था, ठीक है। उसका भी अनावरण किया था। किसका, भगवान श्री कृष्ण के रथ और गीता के चित्र का भी क्या किया था, अनावरण किया था। विधानसभा के परिसर का जो गेट है वहाँ पे उन्होंने लगाया था, है ना, रथ और गीता का चित्र लगाया था। ये चीज़ याद रखना। तो विधानसभा की पहली मासिक पत्रिका है सदन संदेश, और विधानसभा के परिसर में किसका चित्र का अनावरण किया, तो भगवान श्री कृष्ण के रथ और किसका, तो गीता के, है ना, गीता का चित्र था भाई। चलिए इसके आगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर करेंगे। आशा करते हैं कि वीडियो पसंद आई होगी। भाई इंपॉर्टेंट टॉपिक है पशुधन वाला, तो उसको अच्छे से नोट्स बना लेना। अच्छी लगे तो आगे शेयर करो, कमेंट करो, और जो टॉपिक पे आपको वीडियो पहले चाहिए वो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, उसकी आपको वीडियो मिल जाएगी जल्दी। तो चलिए बाय बाय, thank you. अच्छे से तैयारी करते रहो, सब पेपर हो जाएंगे अपने टाइम पे। Good bye.